दोस्तों, मंगौड़े खाने का मज़ा तो बारिश के मौसम में ही आता है। तो अभी फ़िलहाल जाती हुई बारिश के मौसम में फिर से मंगौड़े खाने का दिल किया। तो चलिए हम लोग फिर से एक बार मंगौड़े बनाते हैं। मंगौड़े बनाने के लिए मैंने लिया है मूंग की दाल और ये तीन कप मूंग की दाल है। इसे मैंने चार घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। छिलके वाली मूंग की दाल मैंने लिया था दोस्तों, अच्छे से इसे वॉश कर लिया है और पूरा छिलका मैंने इसका नहीं उतारा है। अब इसे हम जार में डाल देंगे। दो मिर्ची, पाँच से छः लहसुन की कली, दो तीन अदरक के टुकड़े और थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देंगे। तो धनिया पत्ती की डंडी भी मैंने इसमें डाल दी है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा क्योंकि सारे कुछ हमें पीसना है। अब हम इसे पीस लेंगे, लेकिन ये ख्याल रखना है इसे पीसते समय हमें मिक्सी को रोक रोक कर पीसना है ताकि जो हमारा ये मिक्सचर बनेगा ना, ये दरदरा बने। ये देखिए, इस तरह का हमें दरदरा मिक्सचर चाहिए दाल का, बहुत हमें बारीक मिक्सचर नहीं चाहिए मंगौड़े बनाने के लिए। तो अब हम क्या करेंगे, इस मिक्सचर को, सारे मिक्सचर को एक साथ मिला लेंगे। पहले वाला भी मैंने बिना धनिया वाला मिक्सचर भी मैंने पीस लिया था। अब एक साथ अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो ये चार प्याज है जिसे मैंने बारीक कट करके डाल दिया है इसमें। देखिए थोड़ी सी प्याज मेरी रह गई है, इसे भी हम काट लेंगे। और अब इसमें हम खूब सारी धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे। दोस्तों, मंगौड़े में धनिया की पत्ती जब तक ना हो तो मंगौड़े में मज़ा नहीं आता है। तो धनिया डालने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करिएगा, अच्छे से धनिया ज़रूर डालिएगा। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, कुछ लोग इसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स भी डाल देते हैं, तो अगर आप खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें गाजर, मटर भी डाल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मेरे पास ये है बारीक कटी हुई अदरक और हरी मिर्च इसमें डालने के लिए, लेकिन मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरे बच्चे इसे पसंद नहीं करेंगे। अब ऊपर से डाल देंगे धनिया पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच जीरा पाउडर। इसके बाद नमक स्वाद अनुसार डाल देंगे और फिर से इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, अगर ये मसाले आप डालना चाहें तो डालें, अगर आप इसे नहीं डालना चाहते तो इसके बिना भी बना सकते हैं। सिर्फ नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। जब तक ये हमें अच्छे से मिक्स करना है, हम इधर इसके लिए एक बेसिक सी चटनी बना लेते हैं। तो देखिए इसके लिए मैंने लिया है धनिया की पत्ती डंडी के साथ में, दो तीन लहसुन की कली, एक हरी मिर्च और एक टमाटर है और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा है। अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच जीरा और इसके बाद थोड़ा सा नमक डाल देंगे और अब हम इसकी एक बेसिक सी चटनी पीस लेंगे। तो ये लीजिए हमारी चटनी तैयार है।
दोस्तों, ये बेसिक चटनी है, सभी घरों में ये चटनी बनाई जाती है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। मंगौड़े के साथ में तो मज़ा ही आ जाता है। तो अब इधर देखिए मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल अच्छा गरम हो गया है और मैंने लोहे की कढ़ाई ली है। और अब देखिए हम दाल लेंगे और अच्छे से इसे सेप में ढाल के हम दाल को डाल देंगे मंगौड़े के सेप में। अच्छे से तेल में डाल देंगे। तेल भी आप ज़्यादा लीजिएगा मंगौड़ों के लिए, क्योंकि मंगौड़ों में तेल बहुत ज़्यादा लगता है। अब इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से तल लेंगे, क्योंकि जब मंगौड़े अंदर से हमारे पकते हैं ना, तभी मंगौड़े अच्छे लगते हैं। अगर तेज़ आंच में हम तलेंगे तो अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और ये देखिए धीमी आंच में ही इसमें बहुत ही अच्छा कलर आने लगा है। अंदर से अच्छी तरीके से ये पक चुके हैं और बाहर से भी बिल्कुल क्रिस्प हो चुके हैं। हमारे मंगौड़े बिल्कुल रेडी हैं, तो इन्हें हम निकाल लेते हैं। तो ये दोस्तों बहुत ही क्रिस्प बने हैं, अंदर से सॉफ्ट है और बाहर से बिल्कुल क्रिस्प है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट हैं। तो देखिए मैं आपको इसका क्रिस्प दिखाती हूँ। ये देखिए, सुन रहे हैं ना कितना crispy mangode बना हुआ है। तो दोस्तों मंगौड़े खाने में बारिश के मौसम में बहुत ही मज़ा आता है। तो अब बारिश जाने का सीज़न है, लेकिन एक बार अगर आप बना करके ट्राई करेंगे तो आपको खाने में बहुत मज़ा आएगा। बस इसे बनाते वक्त एक टिप्स है जो हमेशा ध्यान रखें कि मंगौड़े की दाल को थोड़ा सा दरदरा रखें। तो देखिए दोस्तों हमारे मंगौड़े भी तैयार हैं, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही शानदार मंगौड़े बने हैं। एक बार आप इन मंगौड़ों को मेरे तरीके से बना करके ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। और फिर से एक नई रेसिपी के साथ में मिलते हैं नेक्स्ट डे। तब तक के लिए बाय बाय।